आज आज हम बात करेंगे production and propagation of sound के बारे में। हम देखेंगे कि साउंड की जो है वो प्रोडक्शन कैसे होती है, यानी कि आवाज़ कैसे पैदा होती है, और हम इसकी Propagation भी देखेंगे। Propagation क्या होती है? Propagation कहते हैं कि साउंड या आवाज़ आगे कैसे जाती है, यानी कि हम यहाँ क्या देखेंगे कि आवाज़ बनती कैसे है और आगे कैसे जाती है, यानी हम तक कैसे पहुँचती है। सबसे पहले हम ये देखें कि साउंड क्या होती है, यानी what is sound. तो हमें पता चलता है कि कोई भी आवाज़ जो हम सुनते हैं उसे English में साउंड कहते हैं, यानी कि एनीथिंग we hear, यानी कुछ भी हम सुनते हैं, जो भी हम सुनते हैं, हियर मतलब सुनते हैं, वो क्या होती है? साउंड। जैसे कि मिसाल के तौर पे हमारे स्कूल में घंटी बजती है और घंटी बजने की साउंड यानी कि आवाज़ हमें आती है। इसी तरह जब मस्जिद में ऐलान होता है या अजान होती है तो हमें आवाज़ आती है, यानी साउंड आती है और हम सुनते हैं। इसी तरह हम अपने दोस्तों से बात करते हैं तो हम आवाज़ के ज़रिए उनसे बात करते हैं अपने दोस्तों से, यानी we talk to friends, यानी हम फ्रेंड्स से, दोस्तों से बात करते हैं विद वॉइसेस, यानी आवाज़ के ज़रिए। हमारी आवाज़ हमारे दोस्त सुनते हैं और ये आवाज़ साउंड कहलाती है। अब हम देखेंगे कि साउंड बनती कैसे है, यानी प्रोडक्शन ऑफ sound, कि साउंड कैसे बनती है, आवाज़ कैसे बनती है। चलें आप एक काम करिएगा, अपने डेस्क पे अपना रूलर रखिएगा इस तरह से, थोड़ा सा डेस्क के ऊपर और बाकी बाहर इस तरह हवा में। फिर आपने इस जगह से अपने रूलर को या इस स्केल को यहाँ से नीचे दबाना है और फिर छोड़ देना है, और यहाँ से नहीं छोड़ना, यहाँ से हाथ रखना है और यहाँ से नीचे दबा के एकदम हाथ हटाना है। तो आप क्या देखेंगे कि जो आपका रूलर है वो इस तरह से ऊपर नीचे होना शुरू हो जाएगा, यानी वो बहुत जल्दी जल्दी ऊपर और नीचे हो रहा है। यानी अपनी इस जगह से, ये जो इसकी एक जगह है, इससे ये ऊपर भी जा रहा है, नीचे भी जा रहा है। जैसा कि हमें यहाँ नज़र आ रहा है कि इस तस्वीर में इतनी जल्दी जल्दी ये ऊपर नीचे जा रहा है। तो ये जो इसका ऊपर नीचे जाना है, इसको English में क्या कहते हैं? इसे कहते हैं टू एंड फ्रो मूवमेंट। यानी कैसी मूवमेंट? ऊपर नीचे जो इस तरह जा रही है, अपनी जगह से ऊपर भी जा रही है, नीचे भी जा रही है और जल्दी जल्दी इस तरह मूवमेंट कर रही है, इसे कहते हैं टू एंड फ्रो मूवमेंट। और हम इसे वाइब्रेशन भी कहते हैं। ये क्या है? ये वाइब्रेशन है। अब यहाँ पर हम क्या नोट करेंगे कि जब ये स्केल ऊपर नीचे जा रहा है तो आवाज़ भी पैदा हो रही है। इसका मतलब हुआ कि इस रूलर की या स्केल की टू एंड फ्रो मूवमेंट या वाइब्रेशन के ज़रिए आवाज़ पैदा हो रही है। तो हम क्या कहते हैं कि साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है? जब कोई ऑब्जेक्ट यानी कोई चीज़ वाइब्रेशन शो करती है, यानी वाइब्रेट करती है। जैसे कि यहाँ पे ये जो रूलर है, जब ये वाइब्रेट करता है इस तरह ऊपर नीचे, तो जब तक ये वाइब्रेट करता रहेगा आवाज़ पैदा होती रहेगी। तो वाइब्रेशन ऑफ ऑब्जेक्ट्स यानी चीज़ों की वाइब्रेशन से साउंड इज प्रोड्यूस्ड, यानी कि आवाज़ पैदा होती है। बिल्कुल जैसे घर में अगर एक फ्लाई यानी मक्खी घुस आए, आपके इर्द गिर्द अगर मक्खी उड़ रही हो तो आपको आवाज़ आती है, आपको पता चलता है कि ये जो फ्लाई यानी मक्खी है ये आपके इर्द गिर्द ही कहीं पे है, क्योंकि आपके कान में आवाज़ आती है। और हमारे ईयर में किस तरह की आवाज़ आती है? बजिंग साउंड आती है, जिसे हम क्या कहते हैं? बज़, इस तरह की बजिंग साउंड आती है। और ये क्यों आती है? क्योंकि जो मक्खी हमारे इर्द गिर्द उड़ रही होती है उसके जो पर होते हैं वो जल्दी जल्दी ऊपर और नीचे जा रहे होते हैं।
ये अपने परों को फड़फड़ा रही होती है, तेज़ी तेज़ी ऊपर नीचे हो रहे होते हैं, इसकी वजह से मक्खी उड़ पा रही होती है। और ये क्या होती है? ये होती है वाइब्रेशन, मक्खी के परों की वाइब्रेशन। और इसीलिए हमें बजिंग साउंड सुनाई देती है अगर मक्खी हमारे इर्द गिर्द उड़ रही हो। अब हम देखेंगे कि साउंड हम तक कैसे पहुंचती है वाइब्रेशन के ज़रिए। मिसाल के तौर पे हमारे पास यहाँ पे एक ड्रम है। हम इस ड्रम को इस स्टिक से ज़ोर से मारेंगे तो जैसे ही हम इसके ऊपर स्टिक मारेंगे तो देखें जहाँ पे हम स्टिक मार रहे हैं वहाँ पे जो ड्रम का पार्ट है, यानी कि ये ड्रम की स्किन है, इस पे जब हम मारेंगे इस स्टिक को तो ये वाइब्रेट कर रही है। ये देखें, ये वाइब्रेट कर रही है और फिर इसकी वाइब्रेशन की वजह से आवाज़ की लहरें पैदा होती हैं जो हमारे कानों तक चलती चली जाती हैं। जैसे कि यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जब हमने इस स्टिक को ड्रम की स्किन पे मारा तो वो वाइब्रेट होने लगी, उसकी वजह से आवाज़ की लहरें पैदा हुई जो हम, जो हवा में से सफ़र करती हुई हमारे कानों तक गईं और फिर हमें ढोल की आवाज़ आएगी, इस ड्रम की आवाज़ आएगी। तो हमने देखा कि जब हमने स्टिक को ज़ोर से इस ड्रम पे मारा तो इस ड्रम की ये स्किन वाइब्रेट करती है और उसी की वजह से आवाज़ की लहरें पैदा हुईं। इससे हमें पता चला कि साउंड कैसे कैसे प्रोड्यूस होती है जब कोई चीज़ वाइब्रेट करती है। और फिर वो जब कोई चीज़ वाइब्रेट करती है, जैसे यहाँ पर ये बच्ची इस लाउड स्पीकर में बोल बोल रही है, तो हवा में यहाँ से वाइब्रेशन के बाद लहरें पैदा होती हैं आवाज़ की। ये आवाज़ की लहरें जैसे ही हमारे कान तक जाएंगी हमें इस बच्ची की आवाज़ सुनाई देगी। तो आवाज़ ऐसी लहरों की सूरत में हम तक पहुंचती है जो लहरें हमें नज़र नहीं आती, लेकिन वो हम तक पहुंचती हैं, हमें तभी आवाज़ सुनाई देती है।
और ये लहरें कब पैदा होती हैं? जब कोई चीज़ वाइब्रेट करती है। जैसे कि यहाँ पर जब ये बच्ची बोल रही है तो इस तो यहाँ पे एक चीज़ वाइब्रेट कर रही है, कोई चीज़ वाइब्रेट कर रही है जिसकी वजह से आवाज़ पैदा हो रही है और आवाज़ हवा में से होती हुई हमारे कानों तक पहुँचती है और फिर हमें आवाज़ सुनाई देती है। और इस तरह आज हमने देखा कि साउंड क्या होती है और वो किस तरह पैदा होती है और वो हम तक किस तरह पहुंचती है।